और हर्याना बीजेपी के नई प्रदेश अध्यक्ष को लेकर चंदिगड में हर्याना निवास पर मंतर जारी और इसे लेकर मुख्यमंतरी मनुहर लाल की अगवाई में बीजेपी विधायक दल की बैठक हो रही है प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष के इस रेस में फरिदाबाद से सानसद और केंद्रे राजमंत्री क्रिशनपाल गुर्जर का नाम रेस में है और इस बीच एक फोटो सामने आई जिसमें सी एम मनुहर और केंद्रे राजमन्तरी कृश्टनपाल गुर्जर बुके के साथ नजर आए अब इस पर मुख्यमन्तरी मनुहर लाल ने कहा कि वो मुलाकात करते रहते हैं और इसमें कोई नई बात नहीं है और कोई मिलता है तो फोटो भी होती रहती है अलाकि यह अब इस पुख्ता नहीं किया गया है कि यह मुलाकात या यह बुके किसी कंफरमेशन के और इशारा कर रहा है लेकिन फोटो को पुराना बता रही है मंतरी मनुहरलाल और साथी उन्होंने स्पष्ट किया कि करीब गरीब एक हपते का समय और लगेगा जल्द हर्याना बीजेपी को नया प्रदेश अध्यक्ष मिल जाएगा अफिलहाल सीएम की तरब से इस बारे में सपष्ट कर दिया गया है अर्याना निवास पर बीजेपी विधायक मंधन कर रही है और अभी इस बैठक की लिए बात करें तो बैठक चल रही है और इस बैठक के माध्यम से ही ये तै किया जाना है कि आखिर किसे प्रदेश के जिम्मदारी स्वाँ पे जाए और चंदिकर चलते हैं हमारे संबादता राजन चर्मा के पास और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर अभी इस बैठक में क्या कुछ नई जानकारी इस बैठक से क्या कुछ मिल रही है राजन आपको आवाज मिल पा रही है जाना चाहेंगे क्या चल रहा है इस बैठक में और कब तक चलेगी ये बैठक कि बिल्कुल देखे तमाम जो विधायक है वो यहाँ पर पहुंच चुके हैं और मुख्यमंत्र भी इस बैठक के अंदर मुझूद है और यह उम्मीद की जा रही है कि कहीना कहीं बेशक प्रदेश अध्यक्ष का नाम फाइनल हो चाहे ना हो लेकिन एक राय बनाने की जरूर की जाएगी हाला कि यह पूरा का पूरा जो मामला है सरकार से जुड़ा हुआ है प्रदेश अध्यक्ष जो है वो संगटन का मामला है बीजेपी का लेकिन इतना जरूर है कि जिस तरीके से लगातार कयास चल रहे हैं जिस तरीके से लगातार नाम सामने आ रहे हैं उ उनको किस किस तरीके से क्या क्या सुलूशन उसका किया जाए वो सब चीजे इस बैठक के अंदर जो है वो चर्चा की जा रही है